नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे चैनल द exam portal में। दोस्तों, आज हम सामाजिक पुनर्जागरण पढ़ रहे हैं, ठीक है। क्राउन का गाइडेंस प्रोग्राम चल रहा है, इसमें हम मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ रहे हैं। आइए शुरू करते हैं, ठीक है। पहले हम राजा राम मोहन राय से देखेंगे, ठीक है। देखिए, ये ऐसा चैप्टर है जिसमें हर एक दरोगा में क्वेश्चन पूछा जाता है। कोई भी परीक्षा हो, अगर इस कोई इंपॉर्टेंट चैप्टर है मॉडर्न हिस्ट्री में तो ये उनमें से एक है, ठीक है। तो इसलिए हम इसको पढ़ेंगे। आगे देखिए, राजा राम मोहन राय ब्रह्म समाज की स्थापना की। राजा राम मोहन राय के बारे में कहा जाता है कि ये जो थे पुरातन व्यवस्था और पाश्चात्य व्यवस्था, मतलब आधुनिक व्यवस्था और जो हमारा पुरातन व्यवस्था था भारतीय सभ्यता का, उसके संगम पे, मतलब संगम बिंदु पे थे। मतलब ये इनमें इनका एक घर जो था पाश्चात्य व्यवस्था पे था तो दूसरा घर पुरातन व्यवस्था पे भी था, ठीक है। तो इससे हमको पता चलता है कि ये जो है भारतीय सभ्यता को भी उतना ही महत्व देते थे और पाश्चात्य सभ्यता को भी उतना ही महत्व देते थे, ठीक है। अब देखिए, जब ये समाज सुधार के क्षेत्र में आए तो इनके बारे में कहा जाता है कि इनको यह विश्वास हुआ ना कि देखिए, जितनी भी कुरीति हमारे समाज में है वो जो है ना, वो समाज में हमारे शुरू से नहीं थी। बाद में जब ब्राह्मण व्यवस्था का उदय हुआ तो उसमें क्या हुआ कि ब्राह्मणों ने, चूँकि बोलचाल की भाषा जो थी वो हिंदी थी, पाली थी, प्राकृत थी, कुछ भी मतलब बोलचाल की भाषा अलग थी, और जो हमारे धर्म ग्रंथ की भाषा थी वो संस्कृत थी, ठीक है। तो इससे क्या हुआ कि संस्कृत सिर्फ ब्राह्मण लोग ही पढ़ते थे और उन्होंने इसका वैदिक धर्म ग्रंथों का मतलब अर्थ कुछ और था और उनकी व्याख्या कुछ अपने तरीके से किया, जिसके चलते हमारे धर्म में मतलब कुरीति आ गया, ठीक है। अब देखिए, इससे <clears throat> तो उनको ये चीज़ समझ में आया कि अगर कोई बस की पुस्तक संस्कृत में लिखा हुआ है, संस्कृत में लिखा हुआ है तो उसका अगर हम अनुवाद हिंदी में, हिंदी में या पाली में या जो आम बोलचाल की भाषा में है, अगर उसमें कर दें तो लोग को एक्चुअल समझ में आ जाएगा कि हमारे वेदों या हमारे जो धर्म ग्रंथ हैं उसमें ये कुरीति है कि नहीं, आखिर ये कुरीति अचानक से कहाँ से आ गई। तो कुछ स्वार्थवश लोगों ने इसका जो है गलत व्याख्या किया, जिसके कारण ये, तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि जर्मनी में भी हुआ था और हम वर्ल्ड विश्व इतिहास में भी पढ़ते हैं कि जो बाइबल था वो अंग्रेजी में लिखा जाता था, लेकिन जो बोलचाल की भाषा थी वो जर्मनी थी, स्पेनिश थी, फ्रेंच थी। तो लोगों को ना बाइबल का एक्चुअल अर्थ पता नहीं था, इसलिए ईसाई धर्म में भी ये कुरीति आ गया था, ठीक है। तो राजा राम मोहन राय ने इस चीज़ को समझा और उन्होंने सबसे पहला काम किया कि जितने भी हमारे धर्म ग्रंथ थे उनका अनुवाद करवाना शुरू किया गया, ठीक है। तो इससे हमारा मतलब धार्मिक पुनर्जागरण का शुरुआत हुआ। आइए देखते हैं इसमें क्या है। इसमें कुछ पॉइंट है, आप लोग थोड़ा सा याद कर लीजिएगा, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मैंने सारा टिक लगाया हुआ है, इसको थोड़ा सा याद करना है, ठीक। अब देखिए, कौन कौन से व्यक्ति ने किस समाज की स्थापना की, ये तो एकदम रट जाना है, ठीक है। मैं अभी बताऊंगा कैसे रटना है, ठीक है। इसमें चार्ट दिया हुआ है आगे, मैं बताऊंगा उस चार्ट को किस दिन रटना है, ठीक है। अब देखिए, प्रार्थना समाज ये देखिए, इसमें ना थोड़ा सा एक चीज़ आप अगर आप ध्यान रखिएगा ना तो याद हो जाएगा। देखिए, पा से पांडुरंग होता है, प से प्रार्थना होता है, ठीक है। और देखिए, आत्मा रंग पांडुरंग और महादेव गोविंद रानाडे, ये दोनों मिल के इस, इसका स्थापना किए थे, ठीक है। तो आप इससे पकड़ लीजिएगा पांडुरंग से प्रार्थना, ठीक है। अब देखिए, रानाडे को महाराष्ट्र का सुकरात कहा जाता है। ये जज थे बेसिकली, ये जज थे और न्याय व्यवस्था से संबंधित थे और बाद में ये धर्म सुधार आंदोलन से भी जुड़े, ठीक है। वेद समाज, देखिए वेद समाज श्रीधरलू नायडू, ठीक है, ये थोड़ा सा अपने याद रखिएगा। आर्य समाज, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका हर एक फैक्ट हम लोग याद रखेंगे। दयानंद सरस्वती का मूल नाम मूल शंकर था, मतलब उनका जो बचपन का नाम था मूल शंकर था, उनके प्रथम गुरु का क्या नाम था, ठीक है, ये थोड़ा सा देखेंगे। मथुरा में किस गुरु से मिले, ये थोड़ा सा ध्यान रखना है। देखिए, ये सत्यार्थ प्रकाश की एक पुस्तक लिखे थे, ठीक है। एक चीज़ आपको मैं बताता हूँ दयानंद सरस्वती के बारे में। दयानंद सरस्वती का जन्म गुजरात में हुआ था, ठीक है, और ये इनकी मातृभाषा थी गुजराती, लेकिन ये कहते थे कि हिंदी ही एक ऐसी भाषा है जिसमें वो क्षमता है कि वो राष्ट्र की, पूरे राष्ट्र की भाषा बन सकती है, ठीक है। तो एक क्वेश्चन भी आया था दरोगा में कि किसने सबसे पहले स्वराज शब्द का प्रयोग किया, तो इन्हीं ने सबसे पहले अपनी पुस्तक सत्यार्थ प्रकाश में स्वराज शब्द का प्रयोग किया है, ठीक है। और एक चीज़ और ध्यान रखना है कि इन्होंने हिंदी को राष्ट्रभाषा माना है, ठीक है। तो सबसे पहले अगर किसी ने राष्ट्रभाषा को, राष्ट्रभाषा के महत्व को के रूप में हिंदी को समझा तो वो दयानंद सरस्वती थे, ठीक है। इसको आप लोग ध्यान रखिएगा, इससे क्वेश्चन पूछा हुआ है, ठीक है। आर्य समाज की स्थापना कब हुई? अठारह सौ पचहत्तर। अठारह सौ पचहत्तर के बारे में एक फैक्ट है, मैं आपको बताऊंगा, ये डेट बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग याद रखेंगे, ठीक। भारत में उन्हें मार्टिन लूथर भी कहा जाता है, ठीक है। शुद्धि आंदोलन चलाया, दयानंद स्वराज शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया, अभी जो मैंने बता दिया था आपको, ठीक है। अब देखिए अठारह सौ पचहत्तर इसलिए इंपॉर्टेंट है कि देखिए इस समय आर्य समाज की भी स्थापना हुआ, थियोसोफिकल सोसाइटी की भी स्थापना हुआ, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की भी स्थापना हुआ, ठीक है। तो ये तीनों चीज़ आप लोग ध्यान रखिएगा। अठारह सौ पचहत्तर अगर आपको डेट याद है तो ये तीन चीज़ का स्थापना इसी में हुआ है, ठीक है। अब देखिए आर्य समाज जो था उसमें जब दयानंद सरस्वती मर गए तो उनके बाद ना उसमें विभाजन हो गया। कुछ लोग थे जो पाश्चात्य सभ्यता का समर्थन करते थे और कुछ लोग थे जो भारतीय वैदिक सभ्यता का समर्थन करते थे। तो जो लोग भारतीय सभ्यता को मानते थे उन्होंने गुरुकुल कांगड़ी की स्थापना की, ठीक है। तो श्रद्धानंद, लेखराम और मुंशीराम, ये तीनों ने इसकी स्थापना की। और जो पाश्चात्य व्यवस्था को मानते थे तो वो आज हमारा जो डीएवी है उसकी स्थापना की उन्होंने, ठीक है। कौन थे? लाला हंसराज और लाला लाजपत राय, इन्होंने डीएवी की स्थापना की, ठीक है। डीएवी का फुल फॉर्म भी है यहाँ पे, दयानंद एंग्लो वैदिक स्कूल, ठीक है। ये आप लोग ध्यान रखिएगा। दयानंद की मृत्यु अजमेर में हो गई, ठीक है। अब देखिए यंग बंगाल आंदोलन, इसमें कुछ नहीं है, बस इसका देखिएगा कि सब कौन शुरू किया, तो हेनरी विवियन डेरोजियो, ठीक है। ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ये प्रथम राष्ट्रवादी कभी भी कभी भी कहा जाता है, ठीक है। अब देखिए रामकृष्ण मिशन, इसको थोड़ा सा पढ़ना है, ठीक है, क्योंकि विवेकानंद आएंगे और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसमें आप पढ़ लीजिएगा, रामकृष्ण गदाधर नाम था। तो देखिए अब एक चीज़ ठीक है, राम के साथ कौन रहते थे? गदाधारी हनुमान, ठीक है। तो वैसे ही थोड़ा सा याद रखिएगा।
आप लोग कि रामकृष्ण के बचपन का नाम गदाधर था, ठीक है। अब देखिए ये दक्षिणेश्वर काली मंदिर के पुजारी थे, ये थोड़ा सा सारा फैक्ट पढ़ लीजिएगा। फिर विवेकानंद इनके शिष्य बने, फिर आगे विवेकानंद जाएँगे अठारह सौ तिरानवे में, कहाँ अमेरिका के शिकागो में सेंट कोलम्बस हॉल में, वहाँ ये विश्व धर्म सम्मेलन में भाषण देंगे। इनको सब्जेक्ट मिला था शून्य, शून्य शब्द पे इनको बोलना था, जीरो पे मतलब इनको भाषण देना था। तो ये इस पे लगभग दो तीन दिन इन्होंने बोला था, ठीक है। और उसके बाद फिर लोगों को समझ में आया कि भाई जो हिंदू सभ्यता, हिंदू धर्म है वो कितना महान है, ठीक है। आगे पढ़ते हैं तो ये थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा। मिसेज हॉल नामक महिला के प्रयत्न से इनको प्रवेश मिला। मार्गरेट नोबेल, इस इनको भारत में सिस्टर निवेदिता के नाम से भी जाना जाता है। इनकी पहली शिष्य बनी और उन्होंने विवेकानंद को योद्धा संन्यासी कहा, ठीक है। अब देखिए थियोसोफिकल सोसाइटी, इसका स्थापना न्यूयॉर्क में हुआ था अठारह सौ पचहत्तर में। ये जो मैंने यहाँ लिखा है ना, ये न्यूयॉर्क में स्थापना, भारत में बाद में अठारह सौ बेरासी में इसका का, का, वो जो है ना मतलब कार्यालय खोला गया अंतर्राष्ट्रीय, ठीक है। अब देखिए अठारह सौ अट्ठासी में एनी बेसेंट इसकी सदस्य बनी, उन्नीस सौ सात में थियोसोफिकल सोसाइटी के अध्यक्ष बनी। स्थापना कौन किया था? मैडम ब्लावस्की और कर्नल आलकाट, ठीक है। बाद में एनी बेसेंट भी इसके अध्यक्ष बनी, ठीक है। देखिए एनी बेसेंट ना, एनी बेसेंट ने एक ना सेंट्रल हिंदू कॉलेज की स्थापना की, जो मदन मोहन मालवीय के प्रयास से आगे चल के 1916 में बनारस हिंदू विश्वविद्यालय बना। इसी बनारस विश्व हिंदू विश्वविद्यालय के उद्घाटन समारोह में गांधी जी गए थे भाषण देने, ठीक है। तो ये भी थोड़ा सा ध्यान रखिएगा आप लोग। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए अलीगढ़ आंदोलन, अलीगढ़ आंदोलन है, ठीक है। तो अलीगढ़ आंदोलन इसके बारे में पढ़ लीजिएगा, ज़्यादा कुछ है नहीं। देखिए सर सैयद अहमद आके कहा जाता है कि ये पहले कांग्रेस के समर्थक थे, बाद में आलोचक हो गए, ठीक है। तो ये थोड़ा सा उनके बारे में ध्यान रखिएगा, ठीक है। पीरीदी, पीरी और मुरीदी, पीरी मतलब पीर मतलब गुरु होता है, मुरीद मतलब शिष्य है। तो पीरी मुरीदी गुरु शिष्य परंपरा का ख़त्म करने का वकालत किया था इन्होंने, ठीक है। एक पत्रिका भी निकाला था तहजीब उल अखलाक। तो ये थोड़ा सा ना पत्रिका का नाम हम ध्यान रखें, क्योंकि मिलाने के लिए देता है कभी कभी कि किसने कौन पत्रिका चलाया, ठीक है। ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। कलकत्ता में साइंटिफिक सोसाइटी की स्थापना की, ये ध्यान रखना है। पचहत्तर में अलीगढ़, ये मैंने यहाँ बताया ही था, ए एम यू, ठीक है। देवबंद आंदोलन, देखिए इसी से निकले हैं जो हमारे कांग्रेस के जो एक नेता हैं अबुल कलाम आज़ाद, वो उनका भी शायद ऐसा ही कुछ नाम है, वो जो शिक्षा मंत्री वो थे, शिक्षा मंत्री भी थे और आज उनके वंशज वगैरह भी हैं जो जम्मू कश्मीर से जीते हैं, उनका भी नाम अबुल कलाम ही है, ऐसे कुछ करके, ठीक है। अब देखिए ये देवबंद अहमदिया आंदोलन मिर्जा गुलाम अहमद ने चलाया था, इसलिए इसका नाम अहमदिया आंदोलन है, ठीक है। अब देखिए इस गुरदासपुर जिला में शुरू हुआ, कहाँ है? पंजाब में, ठीक है। कादियान नामक, इसलिए कादियानी आंदोलन भी कहा जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। <clears throat> अब देखिए ये वाला चार्ट आपको याद करना है। मैंने कैसे याद किया था बता रहा हूँ। जिस दिन आपको एकदम पढ़ने का मन नहीं करे ना, एकदम पढ़ने का मन नहीं करे, उस दिन आपको ये चार्ट उठाना है, ठीक। ये वाला चार्ट उठाना है, बस लेके बैठ जाना है। एकदम किसी से गप मार रहे हैं, एक लाइन उठाएँगे, धर्म सभा राधाकांत देव, धर्म धर्म सभा राधाकांत देव, धर्म सभा राधाकांत देव, ठीक है।
एक चीज़ इनके बारे में इंपॉर्टेंट है सती प्रथा, ये थोड़ा याद कीजिएगा या कोई बात नहीं है, ठीक है। अब देखिए धर्म सभा राधाकांत देव, ऐसे करके पढ़ना है। जिस दिन पढ़ने का नहीं मन करेगा ना उस दिन आप ये चीज़ उठाइएगा और एक एक करके रटना है। बस एक टॉप एक लाइन लीजिए, आप एक घंटा में रटिए, लेकिन रट जाइए आप, दो घंटा में रटिए रट जाइए। इसे मैंने ऐसे ही रटा था, ठीक है। आप एक बार लेके बैठिएगा तो हो सकता है आपको ना याद हो और बहुत बोरिंग टाइप का भी लगे। बस किसी से बात कर रहे हैं, एक लाइन उठाए बात करिए, फिर कुछ वो अब दूसरा बात बोल रहा है तो एक लाइन और उठा लिए उसको रट देगा, ठीक है। ऐसे ही याद होगा। कुछ हमने इंपॉर्टेंट कुछ टिक लगा दिया है, जो डेट इंपॉर्टेंट है उसको आप लोग रट लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए
कर ले इसे कर ले।
सती प्रथा, सती प्रथा ये लॉर्ड विलियम बेंटिक से अठारह सौ उनतीस में नियम सत्रह के तहत सती प्रथा को प्रतिबंधित किया। विधवा पुनर्विवाह लॉर्ड गवर्नर कैनिंग के काल में बंद हुआ था, ठीक है, ठीक है, ये आप लोग थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। ईश्वर चंद्र विधा विधवा पुनर्विवाह को अथक प्रयास किए। डी के कर्वे पूना में विधवा आश्रम या पून विधवा कॉलेज की कहीं कहीं विधवा कॉलेज भी देता है, तो ये भी थोड़ा सा ठीक है, दोनों एक ही है, ठीक है। विष्णु शास्त्री पंडित ने विडो रीमैरिज रीमैरिज एसोसिएशन, वो भी विधवा पुनर्विवाह एसोसिएशन की स्थापना की, ठीक है। शिशुवध प्रतिबंध, ये क्वेश्चन पूछा हुआ है किसके मदद से ये समाप्त किया था, ठीक है। तो इस ये यहाँ पे नहीं दिया है लेकिन आगे दिया है। ये सर जॉन जो सुर है ना, ये थोड़ा सा ध्यान रखना है कि इनके गवर्नर काल में समाप्त हुआ और किस आ, आगे से आगे शायद एक ठगी प्रथा से भी क्वेश्चन पूछा गया है, मैं आगे बताता हूँ, ठीक है। नेटिव मैरिज एक्ट, ये अंतर्जातीय विवाह को मान्यता दिया गया, ठीक है। और जैसे पहले क्या होता था ना कि अंतर्जातीय विवाह कोई करता था तो कोई नियम या कोई एक्ट नहीं होने के कारण उसको ना उसके मतलब संपत्ति से बेदखल कर दिया जाता था, लेकिन ये अधिनियम बनने के बाद ऐसा नहीं किया गया, ठीक है, उसको रोक दिया गया, ठीक। एज ऑफ कंसेंट एक्ट मतलब विवाह के उम्र की विवाह के उम्र की सीमा तय की गई, ठीक है, ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। अब देखिए ये लैंड डाउन के समय में पारित हुआ था, ये थोड़ा ध्यान है। अब बहराम जी मालाबारी, ये भी बहुत बड़े समाज सुधारक थे, इनके प्रयासों से ही हुआ था। शारदा एक्ट, हरविलास शारदा है, इनके प्रयास से ही ये वाला शारदा एक्ट आया था, ठीक है। इसमें क्या किया गया, लड़कों का अठारह वर्ष और लड़कियों का चौदह वर्ष निर्धारित किया, लॉर्ड इरविन के काल में हुआ था, ठीक है। ये थोड़ा सा हम लोग ध्यान रखेंगे। अब देखिए नर बलि पर प्रतिबंध कौन लगाया था, कैम्पबेल की नियुक्ति की गई थी, ठीक। दास प्रथा पर प्रतिबंध कौन लगाया था, लॉर्ड एलनबरो। ये याद रखेंगे कब हुआ, 1843 में, ठीक है। 1833 के चार्टर में आया था लेकिन लागू हुआ था 1843 में, ठीक है। ये आप कैम्पबेल ये नाम याद रखिएगा, नरबली का, ठीक। अब देखिए बंगाल का विद्रोह, ठीक है। अब देखिए बंगाल अठारह सत्तावन, बंगाल का सॉरी मैं अठारह सत्तावन का विद्रोह कह रहा हूँ, सॉरी मैंने गलत बोल दिया, ठीक है। अब देखिए ये विद्रोह बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें क्या इंपॉर्टेंट है, ये वाला चार्ट आपको याद करना है, ठीक। <clears throat> अब देखिए इसमें चार्ट में कैसे याद करना है, देखिए क से कानपुर, क से कैम्पबेल, उसके बाद देखिए देखिए कानपुर के जस्ट बगल में लखनऊ है, ठीक, यहीं ये फैजाबाद, ठीक है, अयोध्या मतलब फैजाबाद को अयोध्या आज कहा जाता है, ये पास में ही है, यहीं से जस्ट बगल में है बरेली, ठीक है। अगर आप मैप पे देखोगे ना तो आपको याद हो जाएगा, तीनों जगह कैम्पबेल है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा आप लोग ध्यान रखना, ठीक। और और एक चीज़ और देखिए, जो दिल्ली रहते होंगे वो जानते होंगे हडसन लेन एक है दिल्ली में जीटीबी नगर के पास, तो वही उसी हडसन के नाम पे हडसन लेन बना है। तो निकोलसन और हडसन कहाँ थे? दिल्ली में। कानपुर में क्या थे? कैम्पबेल। नील क्यों दिया गया? देखिए नील एक नदी है, ठीक है, कानपुर में भी एक नदी बहती है जिसका नाम गंगा है, वो भारत की समझिए नील नदी है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक। तो इस तरीके से हम लोग याद करेंगे। देखिए लखनऊ में बेगम हजरत महल, ठीक है, बिरजिस कादिर इनके पुत्र का नाम है। लक्ष्मीबाई कहाँ थी? झांसी में, ग्वालियर में तात्या टोपे, जगदीशपुर में कुंवर सिंह अमर सिंह, ठीक है। फैजाबाद में मोहम्मद ये मौलवी अहमदुल्ला, इसका थोड़ा नाम याद रखिए, एक दो बार पूछा है क्वेश्चन का है कि ये फेमस फेमस लोग याद कर लेता है, ये तीनों नहीं याद करता है, ठीक है, इसलिए थोड़ा इसको तीनों को याद करना है। अब देखिए क्रांति प्रसार कब से शुरू हुआ? दस मई अठारह सौ सत्तावन। देखिए ये ना डेट उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन शुरू कब हुआ ये डेट थोड़ा सा ध्यान में रखना है, ठीक है। ये वाला आपको याद रखना, बीसवीं नेवल इन्फेंट्री, ठीक है, एन आई मतलब नेवल इन्फेंट्री तथा एल सी की पैदल टुकड़ी, तो ये वाला थोड़ा सा याद रखना है। एक बार क्वेश्चन पूछा था कि अठारह सौ सत्तावन का मेरठ का विद्रोह जो था किस कंपनी के टुकड़ी ने शुरू किया था, तो बीसवीं एन आई ए, ठीक है। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ये आप लोग पढ़ लीजिएगा। देखिए एक चीज़ अब बता दे रहे हैं, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से सबसे ज़्यादा प्रभावित कौन हुआ था? अवध। अवध। और अवध से ज़्यादा मतलब क्या, मेन बेसिकली वैसे लोग जो पहले सैनिक हुआ करते थे, ये लोग प्रभावित हुए थे। हुआ क्या था बताते हैं आपको। देखिए हम लोग जानते हैं कि जब अंग्रेज आए तो उन्होंने सहायक संधि की एक सिस्टम लाया, ठीक है, सहायक संधि का सिस्टम लाया। देखिए सहायक संधि में होता क्या था ना, ये लोग कहते थे ना कि देखो दो गो स्टेट है ए और बी, मान लीजिए बोलेगा ये दोनों आपस में दुश्मन है, इनको क्या करते थे ना कि ए को बोलते थे कि तुम अपना सेना क्या रखोगे, तुम्हारा सेना प्रशिक्षित नहीं है, तुम हमारा सेना रख लो, उसके बदले में कुछ पैसा दे देना, और बी जब भी तुम पे हमला करेगा ना तो हम लड़ेंगे तुम्हारे लिए युद्ध, लेकिन तुम्हारे दरबार में हमारा एगो रेजिडेंट होगा, ठीक है, मतलब एक ऑफिसर होगा, उससे बिना पूछे किसी दूसरे यूरोपीय का नियुक्ति तुम नहीं करोगे, ठीक है। तो ये वो लोग शर्त रख देते थे, कुछ ऐसा ऐसा शर्त रख देते थे पैसा वगैरह का, जिससे क्या होता था ना, राजा सोचता था कि हम सेना क्यों रखें, सेना पे खर्च क्यों करें, उससे अच्छा कि अंग्रेज का सेना ही भाड़े पर रख लेते हैं, उससे ज़्यादा प्रशिक्षित भी है ना, हमको उतना असला बारूद पे खर्च करना पड़ेगा। तो वो लोग ना सेना को डिजॉल्व कर दिए। धीरे धीरे सहायक संधि बहुत बड़े पैमाने पर लागू किया। तो ठीक है, इससे क्या हुआ कि लगभग लगभग बहुत बड़े बड़े राज्य, छोटे छोटे राज्यों पे तो उतना प्रभाव नहीं पड़ा, लेकिन बंग, ये बंगाल, अवध, ये जैसे इस इसके राज्य जैसे बड़े बड़े राज्य जब ये सहायक संधि थोपे गया तो उनका जो सेना थे उसको डिजॉल्व कर दिया गया। उससे क्या हुआ कि बड़े मात्रा में जो सैनिक थे वो बेरोजगार हो गए, ठीक है। एक और कारण था कि जब बंग अवध का विलय किया गया तो अवध में क्या था कि जैसे मान लीजिए सैनिक है, ठीक है, तो सैनिक के नीचे, सैनिक के अलावे भी तो बहुत सारे कर्मचारी होते थे राज्य में जो टैक्स वसूलते थे, कोई टैक्स कलेक्ट करता था, वो अपने ऊपर वाले के पास जमा करता था, कोई नीचे ग्राम का प्रशासन था, बहुत सारे अधिकारी थे, ठीक। जब अंग्रेजों ने दीवानी अपने हाथ में ले ली तो इन सबों को वो उन्होंने वो हटा दिया और अपना सिस्टम लाया कि हम कलेक्ट करेंगे डायरेक्ट, और अपना जो व्यक्ति था, अपना जो कर्मचारी उन्होंने नियुक्त करना शुरू किया सैलरी वगैरह पे, तो जिससे ये लोग बेरोजगार हो गए। तो इस जो लोग बेरोजगार हुए थे, जो सबसे ज़्यादा प्रभावित थे, उन्हीं ने ही, उन्हीं लोगों ने ही अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में सबसे ज़्यादा पार्टिसिपेट किया, ठीक है। तो ये थोड़ा सा हम लोग ध्यान रखेंगे। देखिए ये वाला चार्ट आप लोग ये याद कर लीजिएगा, मैंने बता ही दिया। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए ये थोड़ा सा किसको किसको फांसी दिया गया है वो भी थोड़ा सा याद कर लीजिएगा। और एक चीज़ और याद, याद कर लीजिएगा कि कौन शहीद हुआ, मतलब कौन सा कर्नल विद्रोह दबाने गया और शहीद हो गया, ये आपको मिल जाएगा, नेट पे मिल जाएगा या इसमें भी मिल जाएगा, बुक वगैरह में किसी बुक में देख लीजिएगा, ठीक है। तो उसको भी आप लोग वहाँ पे जो मर गया है उसको थोड़ा सा या बिंदु लगा दीजिएगा या कुछ ऐसा करके टिक लगा दीजिएगा जिससे आपको पता चला कि ये डेथ हो गया था इसका विद्रोह दबाते समय, ठीक है। ये बुक का नाम याद रखना है, ठीक है। अब देखिए ये तो हम लोग जानते हैं बी डी सावरकर बहुत फेमस आदमी है, ये पहला बार मतलब पुस्तक लिखे the Indian war of independence. इस इन्हीं के एक पुस्तक के कारण भारत अठारह सौ सत्तावन को की क्रांति को पहला स्वतंत्रता संग्राम कहा जाता है, ठीक है। ये हम याद कर लेंगे, ये अशोक मेहता वाला बुक याद करेंगे। सुरेंद्रनाथ सेन ये लिखे थे 1857, ठीक है, याद रखिए। देखिए सौ सौ में है ना, सेवन सेवन सुरेंद्र सुरेंद्र सेन वाला सौ सौ है शायद, ठीक है, मैं भूल गया था। अब देखिए रिवीजन करने पे याद हो जाता है, आप लोग बस एक बार टिक लगा के रखिए, आपको सब याद आ जाए। अब देखिए अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह समय कौन था, एच रसल, ठीक है। अब देखिए एक और आदमी है फीसर करके होगा, आगे मिलेगा, ठीक है। भारत छोड़ो आंदोलन में था, जब फिनिशिंग वाला आंदोलन चल रहा था, भारत का अंतिम आंदोलन कौन था, जब पूरा आंदोलन फिनिश हो रहा था तो फिनिशिंग मतलब जैसे लास्ट में जो हम लोग फिनिशिंग बोलते हैं कि ये अब अंतिम है, ठीक है, तो उस समय कौन था, उस समय आंदोलन था भारत छोड़ो। तो भारत छोड़ो आंदोलन अंतिम था, फिनिशिंग हो रहा था आंदोलन का, गांधी जी का अंतिम आंदोलन था, तो यहाँ फिशर आया था। लेकिन अठारह सौ सत्तावन में रसल आया था। क्यों? रसल में रस्सा कसी हो रहा था, रस्सा कसी हो रहा था, रस्सा कसी मतलब जोर जबरदस्ती हो रहा था, किसके किसके बीच, विद्रोही सैनिकों के बीच में और अंग्रेजों के बीच में, ठीक है। ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ऐसे तो याद कर लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए जब ये विद्रोह समाप्त हो गया तो क्या हुआ कि अंग्रेज बहुत डर गए। उन्होंने सोचा कि इतने ये विद्रोह इतना इति था जब सैनिकों ने सिर्फ पार्टिसिपेट किया, अगर जनता अगर इसमें प्रत्यक्ष रूप से भागीदारी लेती तो हमारा तो मतलब वो सारा यहाँ से बोरिया बिस्तरा बंध जाता। तो वो लोग क्या किए कि वो लोगों को जब ब्रिटेन में ये पता चला तो ब्रिटेन की महारानी ने उन लोगों को मतलब एक थी दिया, एक उद्घोषणा दी और बोली कि आप जाके भारतीयों को बताइए, ठीक है। तो क्या क्या उन्होंने उद्घोषणा में बताया, पहला नंबर कि हम लोग सबसे पहले रियासत जो थे, रियासतों का जो विलय हो रहा था ये समाप्त कर दिया जाएगा, ठीक है। जो डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स बिल मतलब डलहौजी का विलय नीति था, इसको भी छोड़ दिया जाएगा, ठीक। अब कोई भी राज्य फिर से एनेक्स नहीं किया जाएगा, ये बताया गया। उसके बाद तीसरा बोला लोग कि हम लोग धार्मिक मामलों में अब हस्तक्षेप नहीं करेंगे, ठीक है। इसीलिए देखिएगा आप लोग कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के पहले खूब सुधार हुआ, सती प्रथा, विधवा विवाह, पुनर्विवाह, age consent, consent of age वाला, फिर उसके बाद अंतर्जातीय विवाह पर कानून आया, बहुत सारा आएगा, ठीक है। लेकिन अठारह सौ सत्तावन के बाद फिर ये कम हो जाएगा, ठीक है, बहुत कम, नहीं के बराबर मतलब फिर कानून बनेगा इस टाइप का, ठीक है। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। अब क्या हुआ कि देखिए पहले क्या होता था, पांच भारतीय, पांच इंडियन सैनिक पे ए, पांच इंडियन सैनिक पे एक विदेशी सैनिक को मतलब अंग्रेज रहते थे, ठीक है, एक अंग्रेज सैनिक रहते थे। अब क्या हुआ, वो लोग समझ गए, अब मान लीजिए पांच लोग विद्रोह करेगा तो एक को तो कूट काट देगा, तो ये कुछ नहीं कर पाएगा। तो इसलिए ना ये लोग क्या किया कि इसका रेशियो कम कर दिया। किस कमीशन के सिफारिश पे, पील कमीशन के सिफारिश पे क्या किया ये लोग, अब बोला ना कि पाँच पर एक नहीं रहेगा, अब दो पर एक रहेगा, मतलब अंग्रेजी सैनिकों की संख्या बढ़ा दी गई, ठीक है, ये हो गया। अब देखिए यहाँ तक आप लोग पढ़ लीजिए, फिर उसके बाद हम आएंगे, देखिए राष्ट्रवादी आंदोलन का पहला चरण, ठीक है। इसमें क्या है, कांग्रेस का स्थापना, ये बहुत सिंपल सा चैप्टर है, आपको इसको पढ़ना है। देखिए अब देखिए कांग्रेस का स्थापना ना पुणे में होने वाला था, ठीक है, तो पुणे में प्लेग फैल गया, ठीक है, प्लेग फैल गया। तो देखिए प से पुणे, प से प्लेग, ठीक है, पुणे से प्लेग, प से पुणे, पुणे में प्लेग फैला, तो यहाँ से ये शिफ्ट कर दिया कहाँ, सूरत, सॉरी बम्बई, बम्बई, ठीक है, बम्बई चला गया।
पौने आठ तक तो मैक्सिमम मैक्सिमम रहेगा।
तो ये क्वेश्चन पूछा हुआ था रेंजर में कि कांग्रेस की स्थापना कहाँ हुई, ठीक है, तो इसमें कंफ्यूज कर गया था, तो इसलिए उसको थोड़ा सा आप लोग ध्यान रखिएगा। अब देखिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए ये जो स्थापना हुआ उससे में हमको याद रखना है कौन वायसराय था, कौन गवर्नर जनरल था, प्रधानमंत्री कौन था ब्रिटेन में, ठीक है, और महारानी कौन थी, ये सारा हम लोग इसमें थोड़ा सा ध्यान देख लेंगे, ठीक है। और ये जो वक्तव्य है इसको भी एकदम रट जाना है, ठीक है। कर्जन के क्या बोला था, बंकिम चंद्र चटर्जी क्या बोले थे, तिलक क्या बोले थे, लाला लाजपत राय, अश्विनी दत्त, बिपिन चंद्र पाल, ये थोड़ा एकदम पढ़ लेना। देखिए वायसराय कौन था, डी मतलब डफरीन।
अब निसार को देख ले।
गवर्नर ये पीएम कौन था, ग्लैडस्टोन, डी सी जी, ये इसको याद रखिएगा, ठीक है। और सी से कुछ था, सी से कांग्रेस है, ठीक है, ये थोड़ा सा आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए महात्मा गांधी ने स्वतंत्रता प्राप्ति हुए कांग्रेस को समाप्त करने का सुझाव दिया था, ये भी थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ठीक है। <clears throat> देखिए ये वाला पॉइंट जितना मैंने टिक लगाया ना, इसको आप लोग पढ़िएगा, ठीक है, ये सब इंपॉर्टेंट पॉइंट है और मैं इसको याद किया हूँ, ठीक। देखिए इसमें एक चीज़ नहीं दिया हुआ है, हम्म, शायद देखिए प्रथम भारतीय अध्यक्ष, प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष, ठीक है, प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष
ऊपर का कोच ही नहीं है।
ये कौन थी? ये थी वो
सलीम भैया सुन सलीम भैया
ये शायद नहीं, प्रथम प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष और प्रथम महिला अध्यक्ष महिला अध्यक्ष तो ये तो एनी बेसेंट थी और ये सरोजनी नायडू थी। सरोजनी नायडू, शायद सरोजनी नायडू ही थी, इसमें शायद नहीं दिया हुआ है, आप लोग थोड़ा सा लिख लीजिएगा, ठीक है। नहीं दिया है ना, एक मिनट में कंफर्म कर देता हूँ, शायद सरोजनी नायडू ही थी, ठीक है। हम्म, इसमें दिया होगा, हम्म सरोजनी नायडू ही थी प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष, देखिए यहाँ दिया भी है, ठीक है। ये थोड़ा सा आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है, यहाँ पे तो ये याद करना है। देखिए अब ये वाला तो आपको याद कर लेना है, ठीक है, ये वाला सब याद कर लेना है। प्रथम मुस्लिम कौन थे, प्रथम प्रथम अंग्रेज कौन थे, ये बनारस अधिवेशन, इसमें कौन अध्यक्ष था, गोपाल कृष्ण गोखले। बंगाल का ये बहुत इंपॉर्टेंट डिसीजन था कब कर्जन का बंगाल विभाजन। ये देखिए इसमें स्वदेशी आंदोलन के बारे में नहीं दिया गया है, थोड़ा सा ना आप लोग पढ़ लीजिएगा, ठीक है, वो कहीं से या तो इसके ऊपर में ही लिख लीजिएगा, ऐड कर लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए ये वाला जो सम्मेलन है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए यहाँ विभाजन हुआ है, यहाँ मिलन हुआ है, ठीक। एक बार और फिर से विभाजन होगा आगे, कब, जब वो जब वो आंदोलन चलेगा ना 1920 वाला शायद, नहीं 1918 वाला, आगे मैं बताता हूँ कहाँ कहाँ विभाजन हुआ। यहाँ विभाजन हुआ, फिर यहाँ पे मिलन हो गया, ठीक है, लखनऊ में। और उसके बाद लाहौर अधिवेशन, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। कराची में मौलिक अधिकार का घोषणा हुआ, ये भी इंपॉर्टेंट है। त्रिपुरी संकट के नाम से जाना जाता है क्योंकि इसमें वही गांधी जी का कैंडिडेट हार गए थे, तो सुभाष चंद्र बोस इस्तीफा देकर राजेंद्र प्रसाद फिर से अध्यक्ष बने, ठीक है। तो ये थोड़ा सा आप लोग ध्यान रखिएगा। हाँ एक चीज़ है ये ये अधिवेशन, ये सम्मेलन है ना, मैंने जो टिक लगाया है उसको थोड़ा सा याद कीजिएगा आप लोग, ठीक है। और देखिए जिसमें ये वाला चीज़ लिखा हुआ है ना इस साइड में, वो तो एकदम इम्पोर्टेंट है, उसको पढ़ना है। देखिए मैंने टिक लगाया है, ठीक है, और जो भी टिक लगाया हूँ वो थोड़ा सा आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक। एक चीज़ और, इसमें जो बिहार में हुआ है ना, वो थोड़ा सा हम लोग को ध्यान रखना है। देखिए यहाँ बिहार में हुआ है, ये बिहार में हुआ है, ये मैंने टिक लगा दिया है कि बिहार का हम लोग एग्जाम देते हैं, इसलिए उसको थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। ये भी सब जो जो मैंने टिक लगाया उसको आप लोग पढ़िए, ठीक है। ये देखिए मैंने बताया था ना, जिस दिन आपको पढ़ने का मन नहीं करे उसी दिन ये सब चार्ट लेके बैठिए, बाकी सब्जेक्टिव डिस्क्रिप्टिव आप पढ़ते रहिए। जिस दिन नहीं पढ़ने का मन करे उसको आप टिक लगा लीजिए। और मैंने देखिए एग्जाम लिखा है ना, मैं इसको एग्जाम के दिन पढ़ के ही जाता हूँ, ठीक है। बाकी सब रिवीजन करूँगा, लेकिन जाते समय इसका रिवीजन करता हूँ, ठीक है। अब देखिए ये वाला सब याद कर लीजिएगा। ये वाला जो मैंने टिक लगाया है ना, ये सारा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बाकी सब तो उतना कोई खास नहीं है। मद्रास महाजन सभा, इसको भी याद करना है, ये मुझे याद था इसलिए मैंने टिक नहीं लगाया, ठीक है। और ये थोड़ा आप लोग याद कीजिए, ठीक। आगे बढ़ते हैं, देखिए ये वाला पूछा था आरएसएस का स्थापना कब हुआ था, पीछे सबसे पहले सत्रह सौ सत्रह वाले पीटी में, ठीक है।
हाँ मैं भी कर लूँ।
तो ये वाला थोड़ा सा याद रखिएगा, इसका स्थापना कब हुआ था। ये कांग्रेस समाजवादी पार्टी खुदाई के यही है कांग्रेस समाजवादी पार्टी, वही पटना में जिसका स्थापना हुआ था। ये नहीं दिया है, मैंने लिख दिया है, ठीक है। अखिल भारतीय किसान सभा और ये रेडिकल, तो इसका आप लोग थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। देखिए मुस्लिम लीग सलीमुल्लाह संस्थापक थे इसके, ठीक है। ये पढ़ लीजिएगा, ये वाला हम लोग कल पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए वीडियो तो बहुत लंबा हो गया, मिलते हैं कल नेक्स्ट वीडियो के साथ। धन्यवाद, जय हिंद।